भारत वर्ष में कई ऐसे मंदिर और धार्मिक स्थल हैं जिनसे कई रहसे और पौराणिक मान्यताईं जुड़ी हैं पौराणिक काल्च से ही ये स्थल आस्था और अध्यात्म का केंद्र बने हुए हैं ऐसी ही एक मंदिर के दर्शन आज हम आपको कराने जा रहे हैं जिसके बारे में मानिताई हैं कि यहीं सही भगवान भोलेनात के शिवलिंग की पूजा का प्रचलन शुरू हुआ था हम आज आपको इस वीडियो में बताएंगे उत्तरा खंड में इस्थित जागेश्वर धाम के बारे में जागेश्वर धाम आध्यात्म और प्रकृति का एक अनूठा संगम है प्राकृतिक सुंदर्ता शांती वास्था को अपने में समाए हुए इस मंदर के बारे में मानिता है कि इस मंदर में स्थित शिवलिंग शिव के बारा जोतर लिंगों में से एक है मानिता है कि इसी मंदिर से ही भगवान शिव के लिंग रूप में पूजा की शुरुआत हुई यहां कि पूजा के बाद ही पूरी दुनिया में शिवलिंग की पूजा की जाने लगी और कई स्वैम निर्मित शिवलिंगों को बाद में जोतरलिंग के रूप में पूजा जाने लगा ये धाम 124 छोटे और बड़े मंदिरों का एक समूव है लेकिन इन में से केवल 4 मंदिरों में पूजा की जाती है जबकि बाकी मंदिरों के सिर्फ दर्शन किये जाते है इन में से कई मंदिर भारतिय पुरा तत्व सर्वेक्षन द्वारा संरक्षित है मानिता है कि जो भी इस मंदिर में सच्चे मन से भगवान शिव की आराधना करता है भगवान उसकी हर मनो कामना पूरी करते है हरोज हजारो भक्त यहां आकर आध्यात्मिक शांती के साथ साथ प्राकृतिक सुन्दर्ता का लुट्फ उठाते हैं दोस्तों जागेश्वर धाम और उत्राखंड से जुड़ी और भी कई अन्य जानकारियां हम आपको इस चानल के माध्यम से हमारे आने वाले वीडियोस में देते रहेंगे हमारे आने वीडियोस को देखने के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करें और साथ ही वीडियोस को लाइक और शेर भी जरूर करें